तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? सुबह सुबह का टाइम है और थोड़ा लेट हो गया हम लोग। एक्चुअली मॉर्निंग वॉक पे नहीं आए हैं, ऐसे ही थोड़ा खेतों में देखने के लिए आए हैं, क्योंकि जो नीचे खेत है यहाँ पे बैल वगैरह आ जाते हैं तो दिक्कत कर देते हैं वो। तो लियो के साथ आया हूँ। और दोस्तों आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो एक्चुअली होने वाला है dogfood पे, क्योंकि हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उनका डिमांड आया था कि आप प्लीज़ Pedigree और drools के बीच में थोड़ा कंपैरिजन कीजिए। लियो। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है dogfood पे होने वाला है, क्योंकि मैंने बहुत बार वैसे भी वीडियो बना चुका हूँ इस बारे में, पर फिर भी मैं आपको एक कंपैरिजन का थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ कि कौन सा dogfood बेहतरीन आपके लिए काम करेगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं leon बिल्कुल एक्टिव है और आप इसका फर और स्किन भी देख पा रहे होंगे कि किस तरह से शाइन कर रहा है। तो दोस्तों ये जो कमाल है ये मैं बताता हूँ आपको कि कौन से dogfood का है। तो अगर मैं थोड़ा शुरुआत से आपको लेके चलूँ तो जब leon छोटा बच्चा था या आपका dog भी अगर छोटा है, दो तीन महीने का है, अगर अभी अभी आप लेके आए और आपको समझ नहीं आ रहा है कि कौन सा dogfood उसके लिए बेटर रहेगा और किस तरह का क्या क्या उसको खाने के लिए देना चाहिए, तो दोस्तों देखो जब लियो छोटा था, जब ये बच्चा था छोटा सा, तो मैं एक्चुअली इसको क्या देता था खाने में। बहुत से लोगों का आ, सवाल रहता है कि क्या आप देते थे उस टाइम पे जब ये छोटा था और क्या देना चाहिए। तो दोस्तों जैसे ही मदर मिल्क से बच्चा हटता है, जैसे कि फोर्टी या फोर्टी फाइव डेज़ के बाद मदर दूध पिलाना बंद कर देती है, तो उसके बाद आपको फिर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है कि अभी इसको क्या दें, क्योंकि डायरेक्टली आप उसको रोटी पे शिफ्ट नहीं कर सकते हो, डायरेक्टली आप उसको dogfood पे शिफ्ट नहीं कर सकते हो। तो आपको धीरे धीरे, मतलब अगर आप किसी ब्रीडर से dog ले रहे हो तो अगर अच्छा ब्रीडर होगा तो वो क्या करते हैं कि जैसे ही मदर मिल्क भी साथ में चलता है तो उसको साथ में वो सेरेलैक भी फीड करते रहते हैं, तो ताकि जब हल्का सा जैसे मदर फीडिंग से वो हट जाए तो उसको मतलब सेरेलैक डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों मैंने जब मैं इसको लेके आया था तो मैं इसको 45 डेज़ के बाद ही लेके आया था, तो उसके बाद उन्होंने सेरेलैक देना इसको शुरू किया था। तो मैंने भी फिर इसको थोड़े दिन सेरेलैक पे रखा। थोड़े दिन सेरेलैक पे रखने के बाद जब इसकी भूख बढ़ गई, भूख बढ़ने का मतलब कि जब आपका dog खुद ही आपसे खाना मांगने लगे, चिल्लाने लगे और आपका जो बर्तन है उसको पूरी तरह साफ़ कर दे, तो आपको समझ आ जाएगा कि हाँ अब इसको और भूख है और ये और खाने की कोशिश कर रहा है और मांग रहा है। तब आपको दोस्तों क्या करना है कि जैसे कि मैं इसको लेके आया था Pedigree प्रो, तो Pedigree प्रो अब वो किबल्स होते हैं छोटे छोटे, क्योंकि अगर उस टाइम पे आप इसको अच्छा dogfood नहीं दोगे तो इसकी जो ग्रोथ है वो उतनी अच्छी भी नहीं हो पाएगी। अब ये ढूंढ रहा है कुछ, क्योंकि उस टाइम पे जॉइंट्स वगैरह होते हैं वो, तो जॉइंट्स वगैरह होते हैं दोस्तों, तो वो अच्छी तरह से अगर सेट हो जाए एक बार तो फिर उस उनमें कोई दिक्कत रहती नहीं है। तो दोस्तों आपको शुरुआत कैसे करनी है, आपको शुरुआत करनी है जैसे कि आपका एक मंथ का dog है तो उसको आप थोड़ा सा सेरेलैक लेके आएँ, एक डब्बा सेरेलैक का ले आएँ और छोटा सा एक एक के जी का या दो के जी का या तीन के जी का आप इसको वो dogfood का पैकेट लेके आ सकते हैं, जिससे क्या होगा कि नॉर्मली आपको क्या करना है कि आपको वो डायरेक्टली किब्बल्स नहीं देने हैं। अगर आप उसको किब्बल्स दे देते हो सीधा सीधा तो वो प्रॉब्लम ये करेगा कि वो उसे चबाए नहीं जाएंगे। और ये बच्चा होता है, इनके दांत अभी निकले नहीं होते हैं उस टाइम पे, तो वो थोड़े हार्ड भी होते हैं। हार्ड होने की वजह से फिर ये तो डॉग्स हैं, ये तो कोशिश करेंगे कि मैं तो इसको खा जाऊँ, मतलब कैसे भी मेरे पेट में पहुँचना चाहिए, क्योंकि उस टाइम इनको भूख लगी होती है। तो दोस्तों आपको हल्के से वार्म वाटर में इसको भिगोना है और थोड़ा सा हाथ से मैश करके वो मतलब एक दलिया टाइप बन जाएगा। उसके बाद आपको उसमें डाल देना सेरेलैक। आप दो महीने तक लगातार उसी ट्रीटमेंट पे इसको रखिए। होता ऐसा है कि <clears throat> जो Pedigree प्रो है उसमें सब तरह के जो मिनरल्स हैं, पूरी जो चीज़ें हैं उनमें डाली होती हैं। अगर आप नहीं इसको Pedigree प्रो देना चाहते हो तो आपको फिर थोड़ा सब्जी वगैरह मैश करके एग वगैरह, एग वाइट उसको लेके थोड़ा फैट भी उस टाइम चाहिए होता है, तो ये सब चीज़ें मिला के आपको रेगुलरली मतलब अलग अलग डाइट देनी पड़ेगी। जिस तरह से हम खाते हैं कि आज दाल खा ली, कल कढ़ी खा ली, उस तरह से मतलब सब चीज़ें ज़रूरी होती हैं dog के लिए भी। तो Pedigree प्रो जो चीज़ है वो एक्चुअली उसमें सब होता है, वो आपको बैलेंस डाइट प्रोवाइड करता है और आप उसको सुबह शाम आपको दीजिए। और पहले से ही मतलब जब बच्चा ही है dog, उसको तभी से ही दो टाइम का खाना आप दीजिए और दो टाइम की ही आदत डालिए कि दो टाइम ही आपसे वो खाना मांगे। तो दोस्तों उसके बाद फिर जैसे ही आपका dog उससे बड़ा हो जाता है तो फिर बहुत सी चीज़ें मैटर करती हैं। तो हम डायरेक्टली अब आते हैं टॉपिक पे। टॉपिक हमारा ये है कि अब बड़ा हो गया dog, दो महीने का हो गया, तीन महीने का हो गया, उसके बाद मतलब आपको कौन से फूड पे उसको स्विच करना है, क्योंकि मार्केट में इतने ज़्यादा फूड्स हैं कि दो लोग समझ नहीं पाते हैं कि अब क्या करें, कि drools पे जाएं, एन एन डी पे जाएं, रॉयल कैनन पे जाएं, Pedigree पे जाएं, किस जैसे ब्रांड पे हम लोग जाएं और कौन सा हमारे dog के लिए बेटर रहेगा। तो दोस्तों मैं तो आपको सिंपल सी और नॉर्मल सी सलाह देता हूँ कि अगर आपका dog जो है वो लार्ज ब्रीड का है तो आपको तो उसको प्रॉपरली वही फूड देना पड़ेगा जिसमें भाई प्रॉपर उसको मिनरल, विटामिन्स और फैट सारे प्रोटीन्स मिल जाएं, ठीक है। तो क्योंकि लार्ज ब्रीड के dog ऐसा होता है कि बॉडी बड़ी होती है, सब कुछ मतलब उनको पूरी ग्रोथ प्रॉपर वे में चाहिए होती है। तो दोस्तों अगर मैं अपने फिर से आपको अपने एक्सपीरियंस पे ले जाऊं तो मैंने जब शुरू किया था दो तीन महीने के बाद, तो मैं एक्चुअली इसको लेके आया था सबसे पहले मीटअप, क्योंकि देखो अब हर एक बंदा ऐसा नहीं होता है कि वो डायरेक्टली एक महंगे फूड पे जाएगा, और मैं ऐसे उन लोगों में से हूँ भी नहीं कि डायरेक्टली एक महंगा फूड लिया और उसको सीधा अपने dog को देना शुरू कर दिया कि हाँ इसमें सब कुछ तो होगा ही और ठीक है। तो मैंने एक छोटा सा ट्रायल पैक उसका मंगवाया था, क्योंकि उस टाइम पे फ्री कोई ऑफ़र चल रहा था, तीन किलो पे तीन किलो फ्री था। पर दोस्तों वो मेरी थोड़ी गलती हो गई, वहाँ पे इतना ज़्यादा मैं दिक्कत में आया हूँ कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। उसको लेने की तो सलाह मैं आपको कभी नहीं दूँगा, क्योंकि इसको उसको खाने के दस दिन बाद ही लियो को पेट के नीचे पूरा एलर्जी हो गई थी और छोटे छोटे फोड़े फुंसियाँ निकल आई थी। मैं बहुत परेशान हो गया, क्योंकि हफ्ता भर मैंने इसको इतनी सुइयाँ लगवाई, इतने टीके लगवाए कि मैं आपको बता नहीं सकता। उसके बाद जब मुझे एक्चुअली प्रॉब्लम समझ आई तो वो dogfood में थी। तो जैसे ही मैंने dogfood देना इसको बंद किया तो वैसे ही मतलब एक हफ्ते में वो सारी चीज़ें ठीक हो गई।
है ना, सारी चीज़ें ठीक होने के बाद मैंने उस dogfood को साइड में किया, मैंने इसको दिया ही नहीं। उसके बाद मैंने Pedigree मंगवाया और Pedigree के रिजल्ट मेरे को बहुत अच्छे मिले। उसके बाद मैंने दोबारा से फिर drools पे कोशिश की कि चलो एक ट्राई drools को दे के देखते हैं कि अब थोड़ा डाइजेस्टिव सिस्टम भी अच्छा हो गया होता है dog का, तो क्या पता थोड़ा बेटर परफॉर्म करें। पर अब बात आती है दोस्तों drools और Pedigree की। तो drools और Pedigree, तो इनमें क्या फ़र्क है? तो drools में ऑप्टिमम परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूँ, क्योंकि drools के और प्रीमियम फूड भी आते हैं, वो मैंने देने की कोशिश नहीं की, क्योंकि होता कुछ ऐसा है कि हर एक बंदा वही बात आ गई कि प्रीमियम फूड अफोर्ड नहीं कर सकता। अगर आप फिर छः हज़ार का drools लोगे तो क्यों आप Pedigree नहीं दे सकते हो अपने dog को, ठीक है। तो कुछ लोग तो होंगे दोस्तों जो एन एन डी भी देते होंगे, कुछ हो गए रॉयल कैनिन भी देते होंगे, मतलब हर तरह का dogfood लोग देते हैं। पर मैं सिर्फ एवरेज जो मेरी तरह लोग हैं जो सोचते हैं कि एक अच्छा बैलेंस dogfood हमारे, अरे रुक जा तो फेंकने तो दे, हमारे dog को मिले, ठीक है दोस्तों। ऑप्टिमम परफॉर्मेंस मैंने इसको दो महीने दे के देखा हुआ है, बीस किलो का पैक मंगवाया, क्योंकि अगर जैसे कंपनी बोलती है कि ट्रायल पैक आप पहले यूज़ कीजिए, तो दोस्तों वो धोखा है। ट्रायल पैक से कोई फ़र्क नहीं पड़ता dog को, ना इसकी हेल्थ पे फ़र्क पड़ेगा, ना ही इसको आपको कुछ समझ आएगा कि ये क्या चीज़ है, क्योंकि वो होता है दो तीन किलो, उसमें क्या ट्राई करोगे आप। तीन किलो तो भाई ये पाँच दिन में खा जाता है अगर इसको आप खिलाने पे आओ। ये तो फिर आपको पता है कि ये लार्ज ब्रीड के dog हैं, ये तो भरते हैं भाई पेट, इनको थोड़ी ना मतलब है ये रॉयल कैनिन है या Pedigree, इनको तो पेट भरना। तो फिर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। एक्चुअली तो मैंने मंगवाया बीस किलो का पैक सीधा, तो बीस किलो का पैक का मैंने पूरा परफॉर्मेंस देखा है दोस्तों, ठीक है। दो महीने मैंने लगातार इसको ड्रूल ऑप्टिमम परफॉर्मेंस खिलाया, उसकी वीडियो वहाँ पे पड़ी हुई है मेरे चैनल पे, आप उसको देख सकते हो कि किस तरह की वो रिज़ल्ट हैं और किस तरह उस टाइम पे dog की स्किन और वो दिख रही है। तो मैं बोल सकता हूँ कि अब अब एवरेज भी उसको बोल सकते हैं, मतलब ठीक है कि अगर आपको सिर्फ dog पालना है, उसकी शाइनिंग शूनिंग से कोई मतलब नहीं है, आपको दिख रहा है कि चल फिर रहा है, ज़िंदा है भाई कहाँ खा के, तब वो dogfood बेहतर है, ठीक है आपके लिए। मतलब देखो तेईस सौ रुपये का, तेईस सौ समथिंग या पच्चीस सौ रुपये का वो dogfood आता है। अगर एक एवरेज पर्सन है कोई, तो मुझे लगता है कि दो महीने के लिए तेईस सौ रुपये वो अफोर्ड कर देगा, तो वो अफोर्ड कर लेगा, तो उसको ले सकते हो। मिनरल्स है, फैट है, सब कुछ है, dog आपका ज़िंदा रहेगा। पर दोस्तों जो ये आप शाइनी हेयर अभी देख रहे हो ना, लियो, जो ये चीज़ आपको दिख रही है, देखो ये जो शाइन ये चीज़ हो रही है और ये जो एक्टिवनेस है, एक्टिविटी देखिए dog की, अभी लकड़ियाँ लेके आ रहा है ये, इसको एक्साइटेड देखिए कितना है ये। अब मैं फेंकूंगा, अब बिना सोचे समझे ये, ये जंप, तो ये मैं अगर आपको बताऊँ तो ये ऊंचा है, आप ऐसा मत सोचना कि ये मतलब ऐसे ही है, लिटरली मतलब ये चीज़ जो है अभी घास में दिख नहीं रही है, पर ठीक वो है वहाँ पे, देखो कितने नीचे है वो। लेके आ डंडा, लेके आ, तो दोस्तों ये चीज़ जब मैंने उसमें फ़ील नहीं की, क्योंकि उसमें ठीक है dog एक्टिव रहता है, पर उतना जो ये हेयर ग्रोथ है, जो स्किन है, वो उसमें मेरे को उतनी नहीं मिली drools में। तो अब अब दोस्तों बात करते हैं Pedigree की। तो Pedigree मेरे हिसाब से मेरे dog के लिए तो एक सुपर फूड है। मेरे को उसमें कोई भी शिकायत समझ नहीं आती है, ना ही मेरे को ऐसा लगता है कि अब Pedigree से ऊपर मेरे को कुछ देना चाहिए, क्योंकि मैंने इसको शो नहीं करना है, मैंने इसको ब्रीडिंग नहीं करवानी है, मैंने इसको कहीं ऐसी जगह भी नहीं लेके जाना है जहाँ पे मतलब लोग बोलें कि यार कैसा dogfood आप देते हो, इसके तो बाल ऐसे हैं वैसे। मेरे लिए ये चीज़ परफेक्ट है। ठीक है दोस्तों, ये शाइनिंग मेरे को परफेक्ट है, और क्योंकि आजकल वैसे भी सेटिंग का मौसम है तो ये सेट कर रहा है। थोड़े से पूंछ पे आपको बाल दिख रहे होंगे फालतू के जो निकालने के लिए बचे हुए हैं, बाकी इसको मैं रोज़ कंघी करता हूँ और इसके बाल निकाल देता हूँ। तो दोस्तों अगर आप मेरे से पूछोगे कि Pedigree और drools में हमें कौन सा फूड देना चाहिए, तो अगर आप अपने dog से प्यार करते हैं और उसकी शाइनिंग से भी प्यार करते हैं, स्किन से प्यार करते हैं, तो आप डेफिनेटली Pedigree चूज़ कीजिए, क्योंकि Pedigree बहुत पुराना ब्रांड है और उन्होंने सीख चुके हैं वो लोग कि कैसे एक dog को मेंटेन रखना है अपने dogfood की वजह से। मतलब अगर आप उनको इतना ट्रस्ट करते हैं तो वो आपका ट्रस्ट भी नहीं तोड़ते हैं। और कंपनी जो है नई नई लॉन्च हुई हैं दोस्तों, नई नई आई हैं और अभी ये रिसर्च पे ही कर रहे हैं। और अगर आपको एन एन डी देना है तो उसका मैं एक्सपीरियंस आपको नहीं शेयर कर सकता हूँ, क्योंकि मैं एक एवरेज नॉर्मल फैमिली से बिलोंग करता हूँ और मैं इसी तरह से ही अपने dog को पालना चाहता हूँ, क्योंकि मिलियंस ऑफ लोग हैं जो मतलब मेरी तरह हैं और ऐसा ही कोई dogfood ढूंढते हैं, उनको ये समझ नहीं आता कि कौन सा दे। तो दोस्तों मेरी राय में आप Pedigree दे सकते हो और आप dog देख सकते हो। नौ महीने का dog है, फुल ग्रोथ पे चल रहा है। वेट इसका एक, अभी मैं वेटनरी के पास गया हूँ, वेट इसका परफेक्ट है, हाइट इसकी परफेक्ट है। एंगुलेशन में मैंने बच्चा ये पहले लिया ही नहीं है क्योंकि वर्किंग germanshepherd है, तो ये मेरे का जो फील्ड है मेरे सामने आप देख रहे हो, तो यहाँ पे मैं इसको वर्किंग करवाता हूँ। यहाँ पे आ जाती हैं गाय भैंसें, तो उसके लिए मैंने इसको रखा हुआ है, इसलिए इसको dogfood भी बेहतर ही देना पड़ता है मुझे। तो उस तरह की चीज़ें हैं दोस्तों। तो अगर आपके पास स्मॉल साइज़ का ब्रीड का dog है तो उसको आप बीस किलो का Pedigree मैं तो बोलता हूँ चार महीने तक चला सकते हो और एकदम अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे। मैं इसको कोई सप्लीमेंट नहीं देता हूँ दोस्तों, कोई कभी-कभी चिकन दे देता हूँ बीच-बीच में, कभी अंडा दे देता हूँ। मतलब उतना कोई ख़ास ट्रीटमेंट मैंने अपने dog को नहीं दिया है कि आप ऐसा बोलें कि बहुत ही ज़्यादा आप क्या दे रहे हो खाने में। तो दोस्तों सिर्फ Pedigree, चपातियाँ और कभी-कभी चावल, चिकन का जो मैं उबालता हूँ उसका पानी मैंने अलग रख लिया होता है, तो उस पानी में बहुत से पोषक तत्व होते हैं तो वो खाने को दे देता हूँ। अभी आप पूंछ पे देख रहे हैं वो जो बुश जैसा बना हुआ है वो एक्चुअली इसके बाल हैं, वहाँ से निकलना अभी शुरू हुए हैं, तो वो निकल रहे हैं अभी, हाँ तो वो निकल रहे हैं, अभी निकले नहीं हैं। तो दोस्तों ये ही मेरा पर्पस था। अभी मैं आपको बता भी दूंगा कि जो Pedigree का मेरे पास फूड है, मीट एंड मिल्क है I think so, क्योंकि पिछली बार मैंने चिकन एंड राइस मंगवाया था, तो इस बार मैं मीट एंड मिल्क मंगवाया हूँ, तो वो भी मेरे को अच्छे रिजल्ट उसने दिए हैं और मैं खुश हूँ। और अगला पैक भी मैं ज़रूर Pedigree से ही मंगवाऊँगा।
तो ये जो दोस्तों आप देख रहे हैं अभी, ये puppy complete and balance food for dog, meat and milk. पहले जो था वो चिकन एंड राइस था, और ये आपका बीस के जी का पैक है। और अभी एक अप्रॉक्स दस किलो से ज़्यादा ही बचा हुआ है। ये इसका किब्बल साइज़ है देखो। और मैंने इसमें रखा है ना किसी उसमें ट्रांसफ़र किया है Pedigree. तो ये आजकल दे रहा हूँ मैं। और ये ब्रीडर स्पेशल भी है। <clears throat> पता नहीं ये क्यों लिखा है इन्होंने, पर मतलब जो भी हो, अपने dog के लिए तो ये मस्त और बेटर चीज़ है। ये सब इसमें साइन ऑफ़ हेल्थ इन्होंने दिए हुए हैं। बाकी इस पर जो लिखे होते हैं इन्होंने कंटेंट जो लिखे होते हैं कितना ये प्रोटीन है, इतना हुआ है, उस पर आप जा सकते हैं, पर मैं ज़्यादा वो नहीं करता हूँ क्योंकि जो आपको रिज़ल्ट एग्जैक्टली dog पे मिल रहा है, वो मिलना चाहिए दोस्तों। बाकी उन चीज़ों से कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है, सेम सेम ही होते हैं, एक दो का फ़र्क होता है तो वो मैनेजेबल है।
Drools की भी मैंने वीडियो डाली थी, उस टाइम मुझे खुश होना पड़ा उस प्रोडक्ट से क्योंकि मैंने लिया था वो बीस के जी मैं क्या करता उस चीज़ का। पर ऐसी ग्रोथ और शाइनिंग मेरे को नहीं मिली उस चीज़ से। तो दोस्तों अभी ये शेडिंग पे ही चल रहा है, ये देखो। अभी फोकस पता नहीं। ये देखो अभी कितने बाल इसके निकल रहे हैं मतलब मैंने हाथ मारा और बाल। तो वो ये दिक्कत है दोस्तों, अभी शेडिंग पे है। उसके बाद जब सर्दियों में आपको इसकी ग्रोथ एक बार फिर से बताऊंगा कि किस तरह से अब क्या मैं इसको खिला रहा हूँ और अपने जो हेयर दोबारा से गेन कर रही है तो किस तरह की इसकी ग्रोथ है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और लियो की तरफ से बाय बाय। तो कोई और नया टॉपिक अगर आपको चाहिए और अगर आप कुछ और जानना चाहते हो germanshepherd के बारे में तो आप ज़रूर मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो या तो फिर आप कमेंट कर सकते हो, तो मैं ज़रूर आपका वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। और ये वीडियो भी मैंने जो बनाई है एक सब्सक्राइबर के ही डिमांड पे बनाई है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि भाई ने मुझे इस काबिल समझा कि मैं एक कंपैरिजन कर पाऊँ dog food.